यातायात पुलीस बुरहान पुर्द्वारा शहर में बढ़ते पबलिक यातायात को नियंतित करने के लिए पुर्व महिनों में अनेक अनुशाशन प्रिय कारिवाई की गई है लेकिन चार दिन की चानने फिरंधेरी रात की कहावत को चरितात करते हैं यातायात विभाग की कारिवाई मातर एक रस्म बन कर रह गई है पुलीस अगर चालानी कारिवाई करती है तो उस पर उपर से आयदवाव की चलते उसके हाथ मजबूर हो जाते हैं वहीं बुर्हानपूर की जनता में भी जागरू की कमी दिखाई देती है और ये वहाई यातायात पुलीस को समोचित सयोग प्रदान नहीं करती है जिसके सबब यातायात विभाग का या अभियान सफलता की पायदान को चू नहीं पाता है अनाज मंडी शेत में यातायात को लेकर शोशल मीडिया पर अनेक बार समाचार आते हैं जिला प्रशाशन की आलोचना भी होती है लेकिन वरतमान यातायात सुबधार ने पद पर ग्रहन करने के बाद अनेक नमाचार किये हैं वहीं यातायात सुबेदार नागेंदर सीह ठाकुर के निर्देश पर अनाजमंडी बजार यातायात को लेकर बार बार शिकायत आने के बाद आज यातायात पुलीस ने यातायात बांधित करने वालों पर मंगलवार को चलानी का रिवाई की यातायात उपनिरक्षक नवाब ली ने इस प्रतिनीधी को बताया कि हमें आई दीन अनाजमन्डी से शिकायत प्राप्त हो रही थी इन ही शिकायत को देखते हुए पुलीस ने आटो चालोकों पर चलानी का रिवाई की है इसका रिवाई में उपनिरक्षक नवाव अली ASI शिवनरायन मिश्रा प्रदानारक्षक धनराज पार्टेल श्री इफतेखार आदी उपस्तित रहे याथा आदविभाग के उपनिरक्षक नवाव अली ने इस प्रतीनीधी से उनके दोरा की गई चलानी का रिवाई पर क्या कहा कि सुनिए इस वीडियो में उनकी जबानी बेरोलाल जलेवी के पास बार बार आवा गवन आउरुद होता है और आटो वाले पूरे रोल पर पर पार्किंगों के रहा कुछ नहीं है और आटो लगा के और पूरा जाम करते हैं बार बार वहां के शिकायते प्राप्त हो रह रहा है इसा ओभ आटो खड़े हुए थे उनके रूप करवाई की गई गहिं। उनको पकड़के ला कि थे कुछ ऐस चींग परढ़ीर कलते हैं चारफ को करर एंगे मिसेयं हीते करें इससे कर रहे कि आपकोर सुगनाम ?